Range Rover ने कुछ दिन पहले Range Rover Evoque का second generation इंडिया में launch किया ये नए platform पर बनी है इसमें नई technology जोड़ी गई है तो चलिए देखते हैं कैसी है नई Range Rover Evoque Range Rover की नई Evoque जो finally भारत में launch हो चुकी है और करीब 9 साल के बाद इसका second generation आया है जो आपके सामने है क्योंकि 2011 में ये गारी पहले वार launch हो थी और अब जाकर के 2020 में इसका second generation आया है कंपनी के कहना है कि ये गारी पुरी तरह से नया है या यूँ कहें कि इंडियन से लेकर के platform तक सब कुछ नया है लेकिन मैं आपको तीन बड़े बदलाव के बारें बताऊंगा उनमें जो पहला है इसका डिजाइन दूसरा है टेकलोजी और तीसरा है इसकी capability क्या है इसकी फबड़े पूसरा खर्शने लेकर के विजाए इसकी बारें तक स्ब्सक्राइबग से तक सली है प्रिजाइन के बात करें तो नई इबोक को नए प्रेटफरम हो बनाये गिया है इसी वज़से जो इसकी हाइट, वीर्थ और लेन थे वो पहले से थोड़ा सा ज्यादा मिलता है यहाँ तक जो इसका विल्वेस के लंबा ही है उससे भी थोड़ा सा बड़ा किया गया है इसी वज़से जो सेकेंड रोसीट है उसमें आपको जो लेगरू में वो थोड़ा सा ज्यादा मिलता है पहले वाली इबोक के मुकाबले और इसी प्रेफरम पर नए डिस्करबरी स्प देशिनों को मिल जाएगा जो इसका हेड्लेंप है उससे थोड़ा सा स्लीम रखा गया है जो इसका फ्रंट ग्रील है उन नए शेप में और यह थक्सरकनल डिजाइन में है जबकि पहले यहाँ पर ब्लैक लर में ग्रील हुआ करता था जो इसका लोर बंपर है उसका भी शे पूरी तरह से नया है जो इसका टेयłam में इसके में इसे स्लीम और रख राउंड रखा गिया और फिक से प्रंट एड़ यह उसकी तरह ही से भी स्लीम रखा गिया जो इसका लोवर बंपर है तो भी पुरी तरह से अब नया है जो काफी खुश्तुरत दिखता है जो इसका बूट स्पेस है वो पहले से थोड़ा सा ज्यादा मिलता है पहले इसमें मिलता था 405 लिटर जबकि अब मिलता है इसमें 491 491 लिटर अगर सेकेंड रोसीट को फूल क कर दें तो बूट स्पिस हो जाता है 1313 लिटर तो यह तो हो गई डिजाइन की बात लेकिन इसके टेकलोजी में क्या बदलाव गिया गया है चले हो भी जान लेते हैं नई वोका इंटीरी अप पुरी तरह से नया है और इसे पहले मुगाबल और भी स सिंपल बनाया गया जो लैंड आवर गाडियों की खासेद भी हैं जो इसका डाश्बॉड है Central Console Panel और जो इसका steering wheel है वो पूरी तरह से नया है और यही पर उन technology का पता चलता है जो company इस गारे में इस्तिमाल किया गया है जो इसका Central Console Panel है उसको तीन भागन बाटा गया पहला है infotainment system, दूसरा AC और off-road के button और तीसरा sports gear lever यहां पर मुझे एक टी कमी लगी इस धक्कन के नीचे जो cup holder है और उसके उपर जो एक cover दिया गया वो थोड़ा सा मुझे आजित सा लगा यहां पर पहले बारी जो evoke थी उसकी तरह sliding cover होना चाहिए था जो इसका steering wheel है वो पुरी तरह से नया है और इसके उपर बटन्स दिया गया है वो feather touch and touch के सहारे ठाम करते हैं लेब साइड में आपका audio दिया गया जबकि राइड साइड में आपका cruise control, lane changing और speed limiter दिया गया है जो इसका TFT screen है वो analog style में है क्योंकि यह जो गारिया आप देख रहे है वो evoke का ace model है यानि lower variant है जबकि जो इसका top variant है R dynamic AC उसमें आपको 12.3 inch का virtual TFT screen दिया गया जबकि आप उसको अपने सहलियत हिसाफ से state कर सकते हैं साथ ही जो इसका top model है उसमें आपको touch pro duo infotainment system मिलता है जबकि इसमें जो इस model है उसमें आपको 10 inch का सिप touch pro infotainment system दिया गया है लेकि इसकी community कैसी है चली ओभी चला कर देख लेते हैं कर सकते हैं टीसरी जो 6 थी ओ है इसकी capability जिसमें सबसे बड़ा बदलाव किया गया है क्योंकि इसमें all-terrain response 2 लगाया गया है यानि ए रोड के condition और surface कनुसार जो इसका drive mode है automatically change जात है वैसे इसमें 6 drive mode दिये गये हैं पहला है eco, दूसरा है comfort, तीसरा है automatic चौता है grass, पांचवा है mud और रट्स और छट्था है, वो है fan इंजन के बात करें तो इसमें 2 लिटर का BS6 इंजन लगा है जिसका power output है 178 VHP और engine 9 speed automatic gear के सहारी काम करता है तो gear इतना smooth है कि पता नहीं चलता है कब gear change हो रहे हैं speed की बात करें तो जो इसकी top speed है 205 km और यह 0-100 km speed 9.3 seconds में आराम से फू लेती है capability के साथ इसमें safety के अभी पूरा ख्याल रखा गया है इसी वाद से safety के लिए इसमें 6 airbag, ABS, EBD, traction control, heel accent, decent के साथ इसमें stability control जैसे तमाम features दिएगे इसी वाद से जब आप इस गाड़ी को चलाएंगे तो आपको feel होगा कि आप safety वाली गाड़ी चला रहे हैं और बुसरी बात जब आप high speed में होते हैं और उसमें जब आप turning के दवान गाड़ी को turn करते हैं तो आपको इन सारे safety features का feel पता चले गया करते हैं अब काम की बात कि नई Evoque का किन-किन गारियों से मुकावला है तो Evoque का जिन गारियों से मुकावला है उनमें Mercedes की GLC, Audi की Q5 और BMW की X3 शामिल है लेकिन एक capability की बात करें और off-road की बात करें तो Evoque इन सब गारियों के मुकावले सबसे उप्री पाइदान पर पहुंचती है इसे वाद से मेरा मानना है ति अगर आपके बजट है साट लग क्यास पास और एक आप luxury फीचर के साथ आप off-road capability वाली गारी चाहते हैं तो आपके लिए Evoque एक best option हो सकता है तब गारियों के बीच में होगा नए Range Rover Evoque में काफी सारे नए features आड किये गए हैं जिससे आप ये पहले के मुकाबले जादा desirable तो है लेकिन इस segment के हिसाथ से इसकी कीमत थोड़ी जादा है तब देखना होगा ये customers को कितनी पसंद आती है